Good morning guys, weekly the Hindu article में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। आज का पहला वर्ड है सिबैरिटिक। इसका मतलब होता है विलासमय या फॉन्ड ऑफ लग्जरी और प्लेजर, मतलब जो विलास में जीवन जिए, ठीक है, या विलास प्रिय जीवन जिए, जैसे इमेज में दिख रहा होगा इस तरीके का जीवन जो जीता है। सेल्फ इंडल्जेंट, जो सिर्फ मज़े के लिए जीता है, ठीक है, खूब खर्चीला हो, जो लग्जूरियस लाइफ जिए, वो होता है सिबैरिटिक। लग्जूरियस, एक्स्ट्रावेगेंट, लेविस, ये इसके सिनोनिम है। लेविस लाइफ मतलब जो बहुत ज़्यादा खर्चीला हो, ठीक है, खुलकर खर्च करने वाला, वो होता है लेविस। एपिकुरियन, ये भी इसका एक सिनोनिम है। एपिकुरियन मतलब जो बहुत ज़्यादा खर्चीला है। वलपचुअस, ये भी इसका एक सिनोनिम है, जो आनंदमय जीवन जिए या भोग विलास वाला जीवन, वो होता है वलपचुअस। वैसे ये एक कामुक इंसान टाइप का भी है, ठीक है। तो ये होता है जो अपने आप में मज़े, अपने आप से मतलब रखे या अपने मज़े से मतलब रखे, तो ये होता है। antonyms क्या होगा इसका? एब्स्टेमियस, एसेटिक, नॉन इंडल्जेंट, ये इसके antonyms है। नॉन इंडल्जेंट मतलब जो काफ़ी सख्त है, ठीक है, और एसेटिक जो काफ़ी संयमी हो, जैसे कि साधु संत हैं जो सांसारिक जीवन से परे रहते हैं, ठीक है, किसी भी प्रकार के मौज मस्ती से दूर रहते हैं। एब्स्टेमियस जो संयमी हो, ठीक है, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, they have always lived a very sybaritic life, वो हमेशा से उन्होंने एक विलास में जीवन जिया है, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है टर्पिट्यूड। इसका मतलब होता है नीचता या भ्रष्टता, जो क्या हो, विक्ड बिहेवियर और करेक्टर हो, जिसका क्या है, बहुत ही बेकार बिहेवियर है, करेक्टर है, नीचता भरा है, ठीक है, ये अपनी वाइफ को मार रहा है, इस टाइप का क्या है, टर्पिट्यूड जो नेचर है जिसका, ठीक है, वो होता है। रॉन्ग, एविल, करप्शन, ये इसके synonym है। नेफारियसनेस होता है जो बहुत ही घटिया है भैया, भ्रष्टता है। डिप्रेविटी, ये भी क्या होता है, जो बहुत ही बेकार है, नीचता भरा है, ठीक है, विशियसनेस है, ये होता है। antonyms है इसका जो वर्च्यू है, डिसेंसी है जिसके अंदर, मॉरलिटी है, ठीक है, नैतिक गुण है जिसके अंदर। वर्च्यू मतलब जो काफ़ी गुणी है, ठीक है, जिसके अंदर काफ़ी शिष्टता है, ये होता है वर्च्यू। तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, there may be no moral turpitude और मैनिपुलेशन एज सच, इसमें कोई नैतिक नीचता या हेराफेरी, मैनिपुलेशन मतलब कोई छल कपट, ठीक है, या हेरा फेरी नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है ग्राउज, इसका मतलब होता है शिकायत करना या कंप्लेन अबाउट समथिंग ट्रिवियल, मतलब जो बहुत ही छोटी बातों पर आ, रोता रहे या फिर आ, शिकायत करते रहे, वो होता है ग्राउज। या फिर इसका मतलब फालतू का बड़बड़ाना, जैसे बुजुर्ग महिलाएं होती हैं, ठीक है, सास बोलते हैं जिन्हें, तो वो क्या करते रहते हैं, हर छोटी छोटी बात पर बड़बड़ाते रहेंगे, गुनगुनाते रहेंगे, कुछ ना कुछ असंतोष उनके चेहरे पर दिखता रहता है, ठीक है। तो ये होता है ग्राउज। ग्रम्बल, मौन, ग्राउंड, ये इसके synonyms है। इनका मतलब क्या होता है, आ, किसी प्रकार की कोई शिकायत। वैसे ग्रम्बल मतलब क्या होता है, शिकायत करना या फिर गड़गड़ाना, ठीक है, कोई आवाज़ जो होती है, बड़बड़ाहट, इस टाइप का। मौन, इसका मतलब ही क्या होता है, चिल्लाना, विलाप करना या अफसोस जाहिर करना, इस टाइप का सेंस देता है। ग्राउंड, ये भी क्या होता है, चिल्लाना, चीखना या फिर कोई शिकायत करना। वाइन, ग्रीवेंस, ये भी इसके synonyms है। इनका मतलब है शिकायत। वाइन मतलब रोना भी होता है, ठीक है, कोई चिल्ला रहा है जो या रो रहा है, तो ये इसके synonyms है। antonyms है इसका रिजॉइस, डिलाइट, एक्सेप्ट, टॉलरेट करना। टॉलरेट मतलब सहना किसी बात को, ठीक है। रिजॉइस बहुत ज़्यादा खुश है जो, डिलाइट है खुश से मिजाज है, या एक्सेप्ट करना किसी बात को। एग्जाम्पल है इसका, she heard him grousing about his assistant, उसने उसे अपने असिस्टेंट के बारे में शिकायत करते सुना, ठीक है, या बड़बड़ाते सुना, तो ये इसका एग्जाम्पल है। फुल प्रूफ, इसका मतलब होता है बुराइयों से परे या जो फॉल्टलेस है, जिसमें कोई कमी नहीं है, ठीक है, वो होता है फुल प्रूफ। वैसे अगर किसी वर्ड के आगे प्रूफ लगे, जैसे कि वाटर प्रूफ है, तो मतलब जो वाटर को वाटर के आने से बचे, ठीक है ना, वाटर प्रूफ छाता होता है। वैसे ही बुलेट प्रूफ होता है, जो क्या गोली के आने को रोके, तो आगे अगर प्रूफ लगे तो मतलब उस चीज़ को रोक रहा है वो। वैसे फूल प्रूफ, फूल मतलब बेवकूफ़ी, तो जो बेवकूफ़ी की बेवकूफ़ी वाली चीज़ों को रोके जिसमें कोई गलती ना हो, ठीक है, तो इस तरीके से बनता है। आगे अगर प्रूफ लगे तो इस टाइप का सेंस मीनिंग देगा वो, ठीक है। जैसे फुल प्रूफ मतलब बुराइयों से परे, जिसमें कोई कमी नहीं है। अनएरिंग है जो, इनफॉलिबल है, अनअसाइलेबल है, ये इसके synonyms है। एर मतलब कोई कमी और अनएरिंग जिसमें कोई कमी नहीं है, एर मतलब जिसमें कोई गलतियां हैं। इनफैलिबल जो बिल्कुल अचूक है, जिसमें कोई गलती नहीं निकल सकती, ठीक है। अपतनशील है जो, ये होता है इनफॉलिबल। और अनअसाइलेबल जो दुर्जय है या अभेद्य है, ठीक है, तो ये इसके synonyms है। antonyms है इसका फैलिबल, अनरिलायबल, अनसेफ, ये इसके antonyms है। फैलिबल मतलब जो अविश्वसनीय है या फिर जो दोषपूर्ण है, ठीक है, वो होता है फैलिबल। और अनरिलायबल जिस पर आप भरोसा नहीं कर सकते, ठीक है, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, the system is not hundred percent fool proof, जो सिस्टम है वो हंड्रेड परसेंट आ, सही नहीं है या वो फॉल्टलेस नहीं है, ठीक है, कमियों से कम नहीं है, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है शॉर्ट कमिंग। इसका मतलब होता है कमी या डिफेक्ट को कहा जाता है शॉर्ट कमिंग, जो क्या हो, किसी चीज़ की जिसके अंदर कमी है, ठीक है, या ड्रॉबैक है। जैसे इमेज में दिख रहा होगा, जो ये कमज़ोर है, वीक है, इसका ड्रॉबैक क्या है कि ये कमज़ोर है, ठीक है। तो जो किसी का जो शॉर्ट कमिंग होती है, जो ड्रॉबैक होता है, जो कमी होती है उसके अंदर, आ, वो होता है short coming. Flaw, deficiency, paucity, ये इसके synonym है। पॉसिटी मतलब अगर किसी चीज़ के आपके अंदर अभाव है, ठीक है, अल्पता को कहा जाता है पॉसिटी, या अभाव को कहा जाता है न्यूनता है होता है जो, वो होता है पॉसिटी। जैसे paucity of trained medical professionals, ठीक है। हाँ, डेफिशिएंसी, ये भी क्या होता है कमी, जैसे deficiency of vitamin D, vitamin D की कमी, फ्लॉ कोई त्रुटि, ठीक है, तो ये इसके synonym है। लैक होता है पॉवर्टी, जिस चीज़ के आपके अंदर क्या है कमी है। इनएडिक्वेसी होता है, इनसुफिशिएंसी होगा जिसकी आपके अंदर कमी है। स्कैंटीनेस, स्कैंट मतलब जो बहुत कमी है, तो स्कैंटीनेस जिसकी बहुत ज़्यादा कमी है। शॉर्टफॉल, जैसे शॉर्ट कमिंग होता है वैसे शॉर्टफॉल भी होता है, स्कारसिटी होता है, तो ये इसके synonym है। antonyms क्या होगा इसका, जो आपकी स्ट्रेंथ है, मेरिट है, मतलब उत्कृष्टता है, एक्सेलेंसी है, एक्सेलेंस, तो ये इसका antonyms है। एग्जाम्पल इसका, not being punctual is his greatest shortcoming, time का पा, पाबंद ना होना उसका सबसे बड़ी कमी है, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है गैल्वनाइज। इसका मतलब होता है प्रेरित करना या एनकरेज करना, किसी को एक्साइट करना या प्रोवोक करना, ठीक है। इम्पेल, प्रॉड, प्रॉम्प्ट, ये इसके synonym है। इनका मतलब भी क्या होता है, किसी को प्रेरित करना या प्रोवोक करना। स्टिमुलेट, स्पर, जोल्ट, ये भी इसके synonym है। इनविगरेट होता है, इसका मतलब ही प्रेरित करना होता है। antonyms क्या होगा इसका, किसी को डीमोटिवेट करना, ठीक है, डिप्रेस करना, डिस्करेज करना, डिसुएड करना, ये इसके antonym है। किसी को हतोत्साहित करना, किसी का मनोबल घटाना, ठीक है। एग्जाम्पल इसका, how can I galvanize the students into studying hard, मैं बच्चों को या स्टूडेंट्स को कैसे प्रेरित कर सकता हूँ हार्ड वर्क करने के लिए, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है इंसिनुएशन। इसका मतलब होता है परोक्ष या संकेत कि या फिर एन अनप्लीजेंट हिंट, मतलब किसी प्रकार का आपको कुछ अनहोनी है उसका होने का आपको अगर कोई संकेत मिल जाए, ठीक है, वो होता है इंसिनुएशन, किसी प्रकार की कोई हिंट या फिर सजेशन ऑफ समथिंग बैड, ठीक है, किसी प्रकार की अनहोनी या कुछ गलत है, आ, आपको उसका संकेत मिल जाए पहले, वो होता है इंसिनुएशन। इम्प्लीकेशन, इन्फ्रेंस, सजेशन, ये इसके synonym है। इम्प्लीकेशन कोई आशय या निहितार्थ, किसी की बातों से क्या इम्प्लीकेशन निकल रहा है, क्या संकेत निकल रहा है इससे, क्या इन्फ्रेंस निकल रहा है इससे, ठीक है, क्या अनुमान निकल रहा, इन्फ्रेंस मतलब अनुमान, तो ये होता है। तो ये इसके synonym है। एक और वर्ड होता है इनवेंडो, इसका मतलब है संकेत होता है, ठीक है। जैसे कि कोई दो लोग बातें कर रहे हैं और कोई थर्ड पर्सन है, ठीक है, वहाँ पे, और वो दो लोग बातें जब इस तरीके से करें कि व्यंग्यात्मक तरीके से कुछ संकेत करें, ठीक है, व्यंग्यात्मक तरीके से, ताकि थर्ड पर्सन को पता लग जाए ये संकेत किस ओर कर रहा है, ठीक है। ये इस टाइप का होता है जिसे परोक्ष वचन बोलते हैं, ठीक है। व्यंग्य या ताना देना, ताने में क्या डायरेक्ट नाम नहीं लिया जाता है, लेकिन होता क्या संकेत वही है। antonyms इसका कंसील, हाइड, छिपाने को कहा जाता है। एग्जाम्पल है इसका, are you insinuating that I won by cheating, क्या तुम ये कहना चाह रहे हो कि मैं धोखाधड़ी से जीता, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है स्प्राइटली, इसका मतलब होता है उत्साहयुक्त या जो फुल ऑफ स्पिरिट हो एंड वाइटलिटी, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा उत्साह हो, चेयरफुल, एनर्जेटिक, अजाइल, ये इसके synonym है। इनका मतलब है जो बहुत ज़्यादा उत्साह है या बहुत ज़्यादा खुश है। ब्रिस्क, निम्बल, ये भी बहुत ज़्यादा उत्साह को कहा जाता है। परकी, विवेसियस, ये भी इसके synonym है। इनका मतलब भी उत्साह। antonyms है इसका अनएनर्जेटिक, जो लेथार्जिक है, लेथार्जिक मतलब बहुत ज़्यादा सुस्त है, स्लगिश है, आलसी, टॉर्पिड, ये भी इसके synonym है। इनका मतलब भी जो क्या है, आ, जिसके अंदर कोई एनर्जी नहीं है, थका हुआ है, टॉर्पिड मतलब थका हुआ, थका हारा, या जो आलसी है, स्लगिश मतलब आलसी, तो इसका antonym है। एग्जाम्पल है इसका, Roshni is a sprightly young woman, जो इस रोशनी है वो एक तेज तरार महिला है या उत्साहयुक्त महिला है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है कंडोन, इसका मतलब होता है माफ़ करना या एक्सक्यूज को कहा जाता है कंडोन, किसी को माफ़ करना या फिर आ, किसी को नज़रअंदाज करना, ओवरलुक करना, पार्डन करना, फॉरगिव करना, ये इसके synonym है। किसी की गलती को माफ़ करने को कहा जाता है कंडोन। रेमिट, ये भी इसका एक synonym होगा। रेमिट मतलब किसी को माफ़ करना, ठीक है। हाँ, वैसे ये कर्ज माफ़ी के लिए ज़्यादा होता है, अगर किसी पर कोई ऋण है तो जो कर्ज माफ़ी होती है वो होता है रेमिट देना, ठीक है। जैसे किसानों को रेमिट दिया जाता है, उनको उनका जो कर्ज होता है उसे माफ़ कर दिया जाता है, तो ये होता है। ए, एक और वो ईडियम है टर्न अ ब्लाइंड आई, इसका मतलब क्या होता है किसी को नज़रअंदाज करना या किसी को माफ़ करना। जैसे बच्चों की कोई गलती है तो पेरेंट्स क्या करते हैं, उनकी गलती की तरफ टर्न अ ब्लाइंड आई करते हैं, उनको नज़रअंदाज करते हैं, ठीक है, या माफ़ कर देते हैं, तो इस टाइप का होता है। antonyms इसका किसी को कंडेम करना या पनिश करना, माइंड करना, हीट करना, मतलब ध्यान देना किसी पर या किसी को आ, किसी का चीज़ों को बहुत ज़्यादा गौर करना, ये होता है माइंड, हीट, पनिश, किसी को सज़ा देना या किसी की निंदा करना, तो ये इसका antonym है। एग्जाम्पल इसका, we can not condone child abuse, हम बाल अपराध को माफ़ नहीं कर सकते, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है फेबल्ड। इसका मतलब होता है काल्पनिक या मिथिकल को कहा जाता है फेबल्ड। जो क्या हो, आ, एक मनगढ़ंत कहानी जैसा हो, ठीक है, या पौराणिक हो। जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा, ये दो कहानियां हैं, खरगोश और कछुए की, उसमें लास्ट में कछुआ जी जाता है। तो एक ऐसी story, short stories that convey a lesson और अ मॉरल, ठीक है, जो किसी के किसी कहानी के जो शॉर्ट स्टोरीज होती है उसके लास्ट में जो मॉरल निकलता है, ठीक है, इस टाइप की जो कहानियाँ होती हैं वो होता है फेबल्ड। मिथिक, स्टोरीड, फेबुलस, ये इसके सिनोनिम। फेबुलस दो मीनिंग देता है, एक तो जो क्या है ज़बरदस्त है या उत्कृष्ट है, और दूसरा जो क्या है काल्पनिक है, ठीक है, फिक्शनल है जो, तो ये होता है फेबल्ड। antonyms इसका जो रियल है, हिस्टोरिकल है, एक्चुअल है, ये इसका antonyms है। एग्जाम्पल इसका द फेबल्ड किंगडम, एक काल्पनिक किंगडम मतलब एक काल्पनिक साम्राज्य, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है इनसर्टिट्यूड। इसका मतलब होता है संदेह। सर्टिट्यूड मतलब अगर आप किसी चीज़ में सर्टेन हो या आपको बिल्कुल कोई चीज़ बिल्कुल फिक्स लगे, सर्टेनिटी हो जिसमें, वो होता है सर्टिट्यूड। और इनसर्टिट्यूड जिसमें संदेह हो, अनसर्टेनिटी हो, डाउट हो जिसमें आपको, ठीक है, जैसे ये हो गया, कंफ्यूज हो गया, बहुत ज़्यादा संदेह कि रास्ता किधर होगा, तो ये होता है कंफ्यूज्ड, सस्पिशियन, डुबेटी, ये इसके synonym है। डुबेटी मतलब आ, कोई संदेह या शक, ठीक है, तो ये होता है। या स्केप्टिसिज्म, ये भी इसका एक synonym है। स्केप्टिसिज्म मतलब संदेहवाद या संशयवाद, ठीक है, तो ये इसके synonym है। antonym क्या है, जो सर्टेनिटी है या कॉन्फिडेंस है जिस पर आप पर, पॉजिटिवनेस है, श्योरनेस है, ठीक है, तो ये इसके antonym है। एग्जाम्पल इसका the incertitude of his position in life caused him to postpone his marriage. Life में उसकी स्थिति की अनिश्चितता या जो संदेह है, अनसर्टेनिटी है, उसके कारण उसे विवाह स्थगित करना पड़ा, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है फोनिंग। इसका मतलब होता है चापलूस या ऑप्सिकियस। ऑप्सिकियस मतलब जो चापलूस है, खुशामदी है, ठीक है, चापलूसी करे, खुशामद करे किसी चीज़ का। जैसे इमेज में दिख रहा होगा, you are the best boss in the world, तो क्या कर रहे हैं, चापलूसी कर रहे हैं अपनी बॉस की तारीफ करके, तो ये होता है फोनिंग। फ्लैटरिंग, सिकोफेंटिक, इनग्रेसिएटिंग, ये इसके synonym है। इनग्रेसिएटिंग एक बहुत अच्छा वर्ड है। इसका मतलब क्या होता है, कोई अगर आ, किसी के चेहरे पर आपने देखा होगा ऐसी स्माइल होती है कि वो दूसरे का जो फेवर होता है उसे लेने के लिए वो बहुत ज़्यादा वो रहते हैं, ठीक है, मतलब वो जानबूझ के क्या करते हैं, दूसरे को खुश करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, खुशामद करने की कोशिश करते हैं, वो होता है इनग्रेसिएटिंग।
सिकोफेंटिंग, ये भी क्या होता है, चापलूस। फ्लैटरिंग, चापलूसी करना। बूट लिकिंग होता है, B double O boot licking, तो ये भी क्या होता है, चापलूस। सर्वाइल, स्लेविश, सर्वाइल मतलब जो चापलूस टाइप का है या फिर जो क्या है ओबीडियंट टाइप का है, जैसे नौकर होता है, ठीक है, सर्वेंट होता है, तो सर्वाइल नेचर का है जो, ठीक है, खुशामदी करने वाला। स्लेविश, ये भी खुशामदी करने वाला। डोसाइल होता है, तो ये इसके synonym है। antonyms क्या होगा इसका, किसी को नफरत करने वाला, स्कॉर्न करने वाला, डिस्टेन करना, नीचा दिखाना, ठीक है, स्कॉफ किसी को डांटना, जियर किसी पर तंज कसना, जीबे या फिर किसी के सामने ब्रेव बनना, ठीक है, तो ये इसका antonyms है। एग्जाम्पल है इसका, the puppy was fawning on its master, जो पप्पी था वो अपने मास्टर की चापलूसी कर रहा था, ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है ड्रैकोनियन। इसका मतलब होता है बेरहम या एक्सेसिवली हार्श और सीवर, जो बहुत ज़्यादा सीवर हो, ठीक है, या बहुत ज़्यादा हार्श हो, स्ट्रिंजेंट हो, आ, वो होता है ड्रैकोनियन। रूथलेस हो, रिलेंटलेस, ये होता है। प्यूनिटिव हो, जो दंडात्मक टाइप का है, वो होता है प्यूनिटिव, ठीक है, काफ़ी बेरहम है जो। ऑस्टेयर है, ऑस्टेयर मतलब जो बहुत ज़्यादा कड़ा है, जैसे ड्रैकोनियन लॉ होता है, ये ज़्यादातर लॉ के लिए होता है, लॉ या कोई एप्लीकेशंस हैं जो आपको फॉलो करनी है, ठीक है, इस टाइप का कोई जो क्या है काफ़ी कड़ा है, ठीक है, ड्रैकोनियन लॉ है मतलब बहुत कड़े कानून बना दिए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, ये होता है ड्रैकोनियन। या फिर दंडात्मक टाइप का है, अगर थोड़ी सी भी गड़बड़ की तो सीधे दंड मिलेगा, ठीक है, काफ़ी सीवर हैं, हार्श हैं, स्टर्न है, ठीक है, ये होता है ड्रैकोनियन। antonyms इसका जो माइल्ड है, वार्म है, लीनियंट है, लीनियंट मतलब जो काफ़ी मृदुल है, जैसे मदर होती है काफ़ी लीनियंट होती है अपने बच्चे को लेकर, ठीक है, वो कितनी ही गलती करे वो क्या करेगी, एकदम से मान जाएगी, या काफ़ी नरम होती है, दयालु होती है, मुलायम को कहा जाता है लीनियंट, मर्सीफुल, ये भी दयालु है, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, the Nazis destroyed the independence of the press by a series of draconian laws. नाजियों ने सिलसिलेवार तरीके से जो प्रेस है, ठीक है, जो मीडिया है, उसकी जो स्वतंत्रता है उसको कठोर जो लॉज हैं उनके द्वारा नष्ट कर दिया, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है मल्क्ड। इसका मतलब होता है जुर्माना या फिर a penalty such as a fine, जैसे कि कोई फाइन है उस प्रकार का कोई मल्क्ड है, कोई जुर्माना है, ठीक है, वो होता है मल्क्ड, जिसको आपको पेनलाइज करना है, ठीक है, जो किसी पर पेनलाइज किया गया हो, पेनलाइज मतलब जो दंडनीय ठहरा दिया गया हो, ठीक है, सजा के रूप में मिला हो, वो होता है मल्क्ड। इम्प्लीमेंट, इम्पोज, अमर्स, इसका मतलब दंडित करना या किसी को सजा देना, ठीक है, तो ये इसके synonym है। antonyms क्या होगा इसका? किसी को रिवॉर्ड देना, अवार्ड देना, ठीक है, किसी की हेल्प करना, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल है इसका, he was mulcted fifty dollar for violating traffic regulations. यातायात नियमों का उल्लंघन करने के लिए उस पर पचास डॉलर का जुर्माना लगाया गया, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है बिविल्डर्ड, इसका मतलब होता है भ्रमित करना या कंफ्यूज्ड को करने को कहा जाता है बिविल्डर्ड, किसी को भ्रमित करना, ठीक है, ये होता है बिविल्डर्ड। किसी को शॉक्ड करना, परप्लेक्स्ड, एस्ट्रे, एस्ट्रे मतलब किसी को भ्रमित करना या फिर जो आ, क्या हो, भटकाव हो, उससे कहा जाता है एस्ट्रे। परप्लेक्स्ड किसी को टोटली कंफ्यूज करना। एक ईडियम आती है एट अ लॉस, और एक और मीडिया ईडियम है ऑल एट सी। इन इन दोनों का मतलब क्या होता है, अगर कोई बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो चुका है, ठीक है, जिसके समझ में कुछ ना रहा हो, अब क्या किया जाए, ठीक है, पूरे रास्ते बंद हो चुके हो चुके हों जिसके, ठीक है, टोटली तरीके से भ्रमित हो गया, वो होता है एट अ लॉस और ऑल एट सी, ठीक है, तो ये ये इसके synonym है। antonyms है इसका enlighten, assure, alert, clear headed. Clear headed मतलब जो बिल्कुल आ, जिसकी उसमें थोड़ा सा भी डाउट ना हो, ठीक है, जिससे स्पष्ट हो गया हो। इनलाइटन जिसको आत्मज्ञान प्राप्त हो गया हो या जिसको किसी चीज़ का आ, पता लग गया हो, जिसे सूचित कर दिया गया हो, ठीक है, ये होता है इनलाइटन, एश्योर होना। एग्जाम्पल इसका, the instructions completely bewildered me, जो इंस्ट्रक्शंस थे उसने मुझे पूरी तरीके से भ्रमित कर दिया, ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है एक्सपर्टीज, इसका मतलब होता है विशेषज्ञता या स्किल को कहा जाता है एक्सपर्टीज, जो किसी के अंदर कोई गुण हो, ठीक है, या योग्यता हो या दक्षता हो, वो होता है एक्सपर्टीज। किसी चीज़ में किसी के अंदर जो मास्टरी होती है, ठीक है, कोई टेक्निक है, जैसे सचिन तेंदुलकर जी हैं, उनके पास क्या थी, खेलने की एक ज़बरदस्त टेक्निक थी, एक्सपर्टीज थे उसमें, ठीक है। कंपिटेंसी, प्रोफिशिएंसी, नैक, ये इसके synonym है। नैक मतलब जो योग्यता है किसी के अंदर या फिर जो कौशलता है, ठीक है, कौशल को कहा जाता है नैक, तो ये इसके synonym है। डेक्सटेरिटी, एड्रोइटनेस, एप्टनेस, ये भी इसके synonym है। इनका मतलब भी जो स्किल है, एड्रोइटनेस मतलब दक्षता, आ, तो या महारत, डेक्सटेरिटी मतलब महारत, चतुराई, कौशलता, निपुणता, इस टाइप का सेंस देगा। antonyms है इसका इनकम्पिटेंस, जो क्या हो, असमर्थता हो या अयोग्यता, ठीक है, इमेच्योरिटी, निनकम्पूप। निनकम्पूप मतलब जो महामूर्ख है, मूर्ख व्यक्ति या बेवकूफ़ इंसान, ठीक है, ये होता है निनकम्पूप। एग्जाम्पल इसका, the lack of management expertise within the company. Company के अंदर जो मैनेजमेंट है उसकी कमी, उसकी विशेषज्ञता की कमी, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है लैंगर। इसका मतलब होता है थकान या टायर्डनेस को कहा जाता है लैंगर। लैक ऑफ फिजिकल और मेंटल एनर्जी को कहा जाता है लैंगर। एनवी, इनर्वेशन, लिस्टलेसनेस, ये इसके सिनोनिम है। इनका मतलब भी कमी को कहा जाता है, ये थकान को कहा जाता है, ठीक है, जो आपके अंदर कमजोरी होती है। इनर्वेशन, एनवी जो कमजोरी है, फ्रेलिटी है, इसका मतलब ही कमजोरी, डेबिलिटी, ठीक है, तो ये इसके सिनोनिम है। antonyms क्या है उसका? antonyms है इसका विगर, वाइटलिटी, विवासिटी, ये इसके antonyms है। विगर मतलब जो किसी के अंदर शक्ति हो या जोश हो, बल हो, वो होता है विगल, प्रबलता। वाइटलिटी जिंदा दिली को कहा जाता है या प्राण है जो, ठीक है, ये होता है। विवासिटी में इसमें क्या होता है? जिंदा दिली, सजीवता, चुस्ती, उल्लास है जो भरा हुआ, ठीक है, ये होता है विवासिटी। तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, due to long illness pain and languor has greatly increased. जो लंबी बीमारी है उसके कारण जो उसका दर्द और थकान है आ, वो क्या है, आ, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है डैली। इसका मतलब क्या होता है? व्यर्थ इधर उधर घूमना या वेंडर करना। वेंडर मतलब आ, भटकना या इधर उधर घूमना फिरना, ठीक है, आ, ये होता है। आ, वैसे डैली के दो मीनिंग है, एक तो हो गया फालतू का इधर उधर घूमना, दूसरा मीनिंग है इसका कोई मटर गश्ती करना, ठीक है, या तो देरी करना, एक क्या है देरी करना, और दूसरा मीनिंग है मटर गश्ती करना या फिर किसी के साथ फ्लर्ट करना। ज़्यादातर क्या होता है, किसी गर्ल्स के साथ कोई मटर गश्ती करे, समय नष्ट करे, ठीक है, कोई उसमें समय गंवा रहा है, या फिर क्या बोल बोलेंगे हम इसको, मन बहलाने को कहा जाता है डेली। तो दो मीनिंग देखा, एक मन बहलाना, दूसरा क्या है देरी करना। लोइटर, डॉडल, लिंगर, ये इसके सिनोनिम है। जैसे डॉडल है इसका मतलब समय गंवाना, ठीक है, हम या मटर गश्ती करना। लिंगर मतलब देर लगाना, देरी करना, ठहरना कहीं पे। लोइटर ये भी क्या होता है, मटर गश्ती करना। तो ये इसके synonym है। एक वर्ड है कॉकेट, वैसे ये इसका synonym है। मीनिंग क्या है इसका? अगर कोई जो लेडीज होती है, ठीक है, वो पुरुषों के साथ फ्लर्ट करे या उन्हें अपनी तरफ मोहित करे, ठीक है, अपने सौंदर्य से पुरुषों को मोहित करने वाली, उसे कहा जाता है कॉकेट, ठीक है, जिसे क्या बोला जाता है, मोहिनी, इस टाइप की मोहिनी स्त्री, ये होता है कॉकेट।
Antonyms इसका रन, हरी, हैसन, मोटिवेटेड, जो काफ़ी मोटिवेटेड है, ठीक है, वो भटका हुआ नहीं है, या फिर जो देरी ना करे, मतलब जल्दी का हो, ठीक है, हरी, रन, तो इसका antonyms है। एग्जाम्पल इसका, he always dally with girls, वो लड़कियों के साथ हमेशा मटर गश्ती करता है या फिर उनके साथ फ्लर्ट करता है, ठीक है, इस टाइप का सेंस दे रहा है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। रिमिस, इसका मतलब होता है बेपरवाह या नेग्लिजेंट को कहा जाता है रिमिस। जो बेपरवाह हो या जो असावधान है वो होता है रिमिस। नेग्लेक्टफुल, इरिस्पॉन्सिबल, रिगार्डलेस, ये इसके synonym है। रिगार्डलेस मतलब जो असावधान है या बेपरवाह है, इरिस्पॉन्सिबल है, नेग्लेक्टफुल है, बेपरवाह को या असावधान को कहा जाता है नेग्लेक्टफुल, तो ये इसके synonym है। इनडिफरेंट है जो, हीडलेस है, हीड, हीड मतलब ध्यान देना और हीडलेस जो ध्यान न दे, ठीक है, असावधान है जो, इनडिफरेंट है जिसको किसी चीज़ की परवाह नहीं है, जैसे कि इमेज में दिख रहा, दिख रहा होगा ये बैठा हुआ है, इनडिफरेंट है, इसको किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं है, ठीक है, कि बाहर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, इस टाइप का। डायलेटरी, लैक्स, ये भी इसके synonym होंगे, क्योंकि इसके दो मीनिंग है, एक तो जो बेपरवाह है, दूसरा जो आलसी है। वैसे जो आलसी होता है वही ही बेपरवाह होता है, वही असावधान होता है, तो डायलेटरी, लैक्स, ये भी इसके synonym है। स्लैप डैश होता है, स्लोथफुल, स्लोथ वैसे एक जानवर है, ठीक है, काफ़ी स्लो चलता है वो, ठीक है, दिखाऊंगा मैं आपको कभी, या आपने देखा होगा स्लोथ। तो स्लोथफुल जो इस टाइप का है, बहुत ज़्यादा आलसी है, देरी करे जो, ठीक है, वो होता है स्लोथफुल। स्लैक होता है, इसका मतलब भी जो काफ़ी सुस्त है, निठल्ला है, तो ये इसके synonym है। Antonym है इसका जो काफ़ी केयरफुल है, डिलीजेंट है, पेन स्टेकिंग है, ये इसके antonym है। डिलीजेंट मतलब जो काफ़ी हार्ड वर्किंग है, ठीक है, काफ़ी अपने काम को लेकर काफ़ी सतर्क है, वो होता है डिलीजेंट। पेन स्टेकिंग, ये भी क्या होता है, जो काफ़ी केयरफुल है, तो इसके antonym है। एग्जाम्पल है इसका, I would be remiss if I did not do something about it, ये मेरी लापरवाही होगी अगर मैंने इसके लिए कुछ किया नहीं, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है स्नफू, इसका मतलब होता है गड़बड़ या मैस, किसी चीज़ को ख़राब करना या फिर कोई घपलेबाजी, ये होता है स्नफू। केवोस, बंगल, मडल, ये इसके synonym है। बंगल, मडल, इनका मतलब क्या होता है, कोई गड़बड़ी या कोई घपलेबाजी, ठीक है, या गोलमाल करना, ये होता है। सैम्बल्स, बॉच, ये भी इसके synonym होंगे। बॉच मतलब लापरवाही से किसी काम को बिगाड़ देना, ठीक है, या गड़बड़ कर देना, अनाड़ी से किया गया काम, वो होता है बॉच। सैम्बल्स, ये भी क्या होता है, घोटाला, ठीक है, तो ये इसके synonym है। Screw up, balls up, goof up, ये अच्छी फ्रेज है, इनका मतलब ही किसी चीज़ को, किसी का, किसी चीज़ का काम बिगाड़ देना, ठीक है, या कुछ खराब कर देना, लापरवाही से किया गया काम, ये होता है balls up, goof up, screw up. वैसे गूफ मतलब बेवकूफ़ या जो बुद्धिहीन है वो होता है गूफ।
स्टूपिड को कहा जाता है। तो गूफ अप मतलब बे लापरवाही से किया गया काम, तो ये इसके synonym है। antonyms क्या होगा इसका? काम, ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्डर, ऑर्डरलीनेस, ये इसके antonyms है। काम मतलब जो शांति से किया गया काम है, ठीक है, कोई गड़बड़ नहीं है, कोई मैस नहीं है, बिल्कुल प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन में है, ठीक है, हाँ प्रॉपर ऑर्डर में है, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, it was another bureaucratic snafu, ये एक और ब्यूरोक्रेटिक या प्रशासनिक गड़बड़ थी, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है पोइज्ड, इसका मतलब होता है तैयार या फिर रेडी को कहा जाता है पोइज्ड। इसके आ, इसको आप ऐसे समझोगे, इसका मतलब तैयार रहना, अगर आप अपने आत्मसंयम में हो, ठीक है, काफ़ी कंपोज्ड हो या आपने कोई चीज़ बराबर तरीके से बैलेंस्ड की हुई है, वो होता है पोइज्ड। जैसे इमेज में दिख रहा होगा, अब ये कैसे है, काफ़ी बैलेंस्ड है, अच्छे ढंग से तैयार है, ठीक है। जब आप खुद कभी जैसे फाइट के लिए रेडी होते हैं, एक पैर आगे करते हैं, एक पीछे, अपना बैलेंस बनाते हैं, फिर रेडी रहते हैं, ठीक है, ये होता है पोइज्ड। ब्रेस्ड, प्रिपेयर्ड, नॉनचलेंट, ये इसके synonym है। ब्रेस्ट क्या होता है, ये दो मीनिंग देता है, ये नाउन भी है वर्ब भी है। ब्रेस्ट जो दांतों में लगते हैं, ठीक है, दांतों को फिक्स करने के लिए, और इसका दूसरा मीनिंग है किसी परिस्थिति के लिए तैयार होना, ठीक है, तो ध्यान देना। और जो नॉन चलेंट है ये भी दो मीनिंग देता है, एक तो हो गया जो शांत है या कैसा है, स्थिर टाइप का है, वो होता है नॉन चलेंट। दूसरा मीनिंग है इसका जो काफ़ी लापरवाह टाइप का है, बेपरवाह है, वैसे मीनिंग सेम है लेकिन ये थोड़ा सा नेगेटिव में भी यूज कर सकते हैं इसे कि वो कैसा है, काफ़ी बेपरवाह टाइप का है, वो किसी चीज़ की परवाह नहीं करता है, he is a nonchalant boy, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा बेपरवाह इंसान है। तो इस तरीके से भी यूज किया जा सकता है। तो ध्यान देना, नॉन चलेंट मतलब बेपरवाह या जो शांत है। इवन टेम्पर्ड, जिसका टेम्पर्ड कैसा इवन है, काफ़ी शांत टाइप का है, तो ये भी इसका एक synonym होगा। सरीन, ये भी इसका एक synonym है, शांत को कहते हैं। antonyms है इसका एक्साइटेड, फ्लस्टर्ड, डिस्टर्ब्ड, डिसकम्पोज्ड, ये इसके antonyms है। कंपोज्ड मतलब जो काफ़ी संयमी है, डिसकम्पोज्ड जो असंयमी है, वैसे फ्लस्टर्ड ये मतलब जो काफ़ी घबराया हुआ है, डिस्टर्ब आप जानते हो, ठीक है, उथल पुथल टाइप का, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, he stood poised for the jump, वो जंप के लिए तैयार हुआ, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइज अगला वर्ड है प्रीपोंडरेंट, इसका मतलब होता है प्रधान या मेजर, जो मुख्य है या चीफ है जो, वो होता है प्रीपोंडरेंट। जैसे सुप्रीम कोर्ट है, ये सबसे ऊपर है, प्रधान है, ठीक है, प्री एमिनेंट है, ये होता है प्रीपोंडरेंट, जो सबसे ऊपर होता है, ठीक है, या प्रबल होता है, प्रभावी होता है, प्रधान होता है। डोमिनेंट, सुप्रीम, पैरामाउंट, ये इसके synonym है। पैरामाउंट मतलब जो सबसे ऊपर है, सुप्रीम है जो। डोमिनेंट किसी पर हावी होना या जो दबंग है, प्रमुख है, प्रभावी, प्रबल, इस टाइप का सेंस देता है डोमिनेंट। तो ये इसके synonym है। antonyms क्या होगा इसका? इंफीरियोरिटी, माइनॉरिटी, वीकनेस, ये इसके antonyms है। इंफीरियोरिटी मतलब जो काफ़ी हीनता से भरा हुआ है, ठीक है, घटियापन, तुच्छता, न्यूनता, इस टाइप का सेंस देता है। एग्जाम्पल इसका, her predominant characteristic is honesty. उसकी जो मुख्य जो गुण है वो क्या है, उसकी ईमानदार ईमानदारिता है या ऑनेस्टी है, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है स्पेसियस। इसका मतलब होता है दिखावटी या फॉल्स को कहा जाता है स्पेसियस, जो झूठा है, डिसेप्टिव है, धोखा देने वाला है, ये वो होता है स्पेसियस। या एम्बिगुअस है, जो अस्पष्ट है, ठीक है, आपको प्रॉपर तरीके से समझ नहीं है जिसकी, ऊपर ऊपर से देख रहे हो। वैसे ऊपर का जो आकर्षण होता है या ऊपरी जो आकर्षण होता है या दिखावटी जो होता है वो होता है स्पेसियस। इसे आप स्पेसियस से कंफ्यूज मत करना। Spacious, S P A C I O U S, इसका मतलब होता है जो लंबा चौड़ा हो या विस्तृत हो, ठीक है, या विशाल हो, वो होता है स्पेसियस। स्पेस मतलब स्थान, सी एस जो काफ़ी बड़ा है, विशाल है। synonym इसके फैलेसियस, काउंटरफीट, स्प्यूरियस, ये इसके synonym है। फैलेसियस मतलब जो दोषयुक्त है या मिथ्या है, झूठा है, वो होता है फैलेसियस, तर्कहीन टाइप का है। काउंटरफीट डुप्लीकेट या फिर कृत्रिम, जैसे काउंटरफीट करेंसी, डुप्लीकेट करेंसी, ठीक है। स्प्यूरियस इसका मतलब भी जो झूठा है, अवैध है, तो ये इसके synonym है। antonyms है इसका जो एबव बोर्ड है, मतलब साफ है, स्पष्ट है, क्रेडिबल है, जिस पर आप विश्वास कर सकते हो, जेन्युइन है, ऑनेस्ट है या फिर रियल राइट है जो, ठीक है, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल है इसका, we would not accept his specious claim, हम उसके झूठे दावों को स्वीकार नहीं करेंगे, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है फस्टी। इसका मतलब होता है दुर्गंधयुक्त या मेलोडोरस को कहा जाता है फस्टी। जो दुर्गंधयुक्त हो या बदबूदार हो वो होता है फस्टी। फिटेड, स्टिंकिंग, रेंसिड, इनका मतलब भी जो दुर्गंध है या फिर बदबूदार है। आ, एक वर्ड आता है प्यूट्रिड और ब्रोजी, इनका मतलब भी क्या होता है, जो दुर्गंधयुक्त है या बदबूदार है। फ्रोजी मतलब जो काफ़ी उमस भरा है, ठीक है, उसके कारण जो बदबूदार बनता है, दम घुटने वाला, वो होता है फ्रोजी। antonyms है इसका एरोमेटिक, फ्रेगरेंट, स्वीट, ये इसके antonyms है। फ्रेगरेंट मतलब जो सुगंधित है, खुशबूदार है, ठीक है, ये होता है एरोमेटिक, जिससे खुशबू आ रही हो, सुगंधित हो जो, ठीक है, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, this blanket smells a bit fusty, इस ब्लैंकेट से, इस कंबल से हल्की दुर्गंध आ रही है। ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है स्करिलस। इसका मतलब होता है निंदापूर्ण या एब्यूसिव को कहा जाता है स्करिलस, जो निंदापूर्ण हो या अपमानजनक हो। ठीक है, कोई टिप्पणी आ, या फिर कोई आ, कोई बात या कोई कार्य वो कैसा हो, निंदापूर्ण हो, ठीक है, अपमानजनक हो, बेहुदा हो, ठीक है, अश्लीलता से भरा हो, इस टाइप का सेंस देता है स्करिलस। synonyms इसके विचुपरेटिव, पजेरेटिव, स्लेंडरस, ये इसके synonyms है। इनका मतलब भी जो अपमानपूर्ण है या निंदापूर्ण है, इंडिसेंट है जो, ठीक है, तो ये इसके synonyms है। antonyms है इसका जो काफ़ी ग्रेसियस हो, शिष्टता से भरा है, ठीक है, शिष्ट को कहा जाता है ग्रेसियस, रिस्पेक्टफुल हो, लाउडेटिव हो, जो सराहनीय हो, पोलाइट, शिष्ट, ठीक है, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल है इसका, he wrote a scurrilous piece about me in the local press, उसने स्थानीय प्रेस में मेरे बारे में निंदापूर्ण लेख लिखा। ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है एक्स्ट्रापोलेट। इसका मतलब होता है मूल्यांकन करना या एनालाइज करने को कहा जाता है एक्स्ट्रापोलेट। ठीक है, किसी चीज़ का मूल्यांकन निकालना या किसी चीज़ को अगर निष्कर्ष निकालना, डिड्यूस, कंक्लूड, जनरलाइज, ये इसके synonyms है। तो ये होता है रेकन होता है, इसका मतलब ही मूल्यांकन करना या गणना करना, ठीक है। और एड्यूस, इन्फर, ये भी क्या होता है, मूल्यांकन करना, एड्यूस और इन्फर, तो ये इसके synonyms है। antonyms है इसका डाउट, मिसकंसीव, गैस, ये इसके antonyms है। हाँ, मतलब अंदाज़ा लगाना, गैस मतलब अंदाज़ा लगाना, और मिसकंसीव किसी चीज़ को गलत समझना, कंसीव मतलब समझना, मिसकंसीव गलत समझना, ठीक है, तो इसका antonyms है। एग्जाम्पल इसका, you can not really extrapolate a trend from such a small sample, इतने छोटे सैंपल से आप वास्तव में आ, जो ट्रेंड चल रहा है उसका मूल्यांकन नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है जिटर। इसका मतलब होता है चिंता या नर्वसनेस को कहा जाता है जिटर। किसी प्रकार की चिंता या व्याकुलता वो होता है जिटर, ठीक है, या कोई घबराहट। synonyms इसके एंग्जाइटी, अनईजीनेस, फिजेट, ये इसके synonyms है। इनका मतलब भी चिंता या फिर किसी प्रकार की कोई आ, व्याकुलता, तो ये होता है, या फिर कोई घबराहट, जैसे फिजेट है, इसका मतलब कोई घबराहट, ठीक है, या फिर आ, किसी का हाथ कांप रहे होते हैं कहीं पे इंटरव्यू में बैठे हुए, ठीक है, उस टाइम पे आपके अंदर जो घबराहट आती है वो होता है, ठीक है, या अस्थिरता, तो ये होता है। सीवर, डीथर, ये भी इसके synonyms है, इनका मतलब है घबराहट। antonyms इसका कामनेस, जो काफ़ी शांत है, सेरेनिटी, इम्परटर्बेबल, जो बिल्कुल काफ़ी शांत माइंड का है, ठीक है, ये होता है इम्परटर्बेबल।
एग्जाम्पल इसका, I always get the jitters before exams. Exam से पहले मैं हमेशा ही क्या हो जाता हूँ, काफ़ी नर्वस हो जाता हूँ या चिंतित हो जाता हूँ। तो ये इसका एग्जाम्पल है। बैंक रोल्ड, इसका मतलब होता है सहायता करना या सपोर्ट को कहा जाता है बैंक रोल्ड। जो ये सहायता होती है ये ज़्यादातर होती है कोई फाइनेंशियली सपोर्ट, ठीक है, किसी को जो आर्थिक सहायता मिलती है वो होता है bank rolled. Subsidise, bolster, sponsor, ये इसके synonym है। इनका मतलब ही क्या होता है, कोई सहायता। सब्सिडाइज जैसे गवर्नमेंट किसानों को देती है, सब्सिडी देती है, ठीक है, आर्थिक सहायता होती है। बोल्स्टर होता है किसी को सपोर्ट करना, संभालना, सहारा देना। स्पॉन्सर कोई प्रायोजित होता है। एक वर्ड है अंडर राइट, इसका मतलब ही क्या होता है, सहायता। ये क्या होता है, जो आर्थिक उत्तरदायित्व होता है, जैसे कि जीवन बीमा होती है, एलआईसी होती है, वो आपसे एलआईसी लेती है और जिम्मेवारी लेती है किसकी, आर्थिक जो उत्तरदायित्व होता है, ठीक है। कभी आपके ऊपर मुसीबत आ जाए या कुछ हो जाए तो वो फाइनेंशियली आपको हेल्प करेंगे, ठीक है। ये इस टाइप का होता है, जीवन बीमा होती है, तो ये होता है अंडर राइट, तो ये भी इसका एक synonym है। antonyms है इसका डिसअप्रूव्ड, डिस्करेज्ड, ये इसका antonyms है। डिसअप्रूव्ड मतलब किसी को आ, नापसंद करना या अस्वीकार करना, ठीक है, टर्न डाउन करना किसी की आ, जो एप्लीकेशंस होती हैं, ठीक है, तो टर्न डाउन करना होता है डिसअप्रूवल। डिस्करेज्ड किसी को हतोत्साहित करना, तो ये इसका antonyms है। एग्जाम्पल है इसका, parties are bankrolled by huge companies for political favour. राजनीतिक फ़ायदे के लिए कंपनियों के द्वारा जो पार्टीज हैं उनको सहाय आर्थिक सहायता दी जाती है, ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल है। तो गाइज अगला वर्ड है एलिजेंस, इसका मतलब होता है एकनिष्ठता या फिर ट्रस्ट को कहा जाता है एलिजेंस, जो राजभक्ति होती है, ठीक है, अपने राज्य के प्रति, अपने राजा के प्रति या अपने किसी ऑनर के प्रति, ठीक है, या स्वामी है जो, ये होता है एलिजेंस, अपने राष्ट्र के प्रति जो आपकी एक निष्ठा होती है, ये जो निष्ठा होती है आपकी, ठीक है, लॉयल्टी होती है, फिडेलिटी होती है, अधेरेंस, ये इसके synonym है। इनका मतलब ही एक निष्ठता, ठीक है, निष्ठा को कहा जाता है अधेरेंस। चिपकाव भी होता है अधेरेंस, ठीक है, कोई चिपकाव, लगाव, समर्थन करना किसी को, इस टाइप का सेंस देता है। फिडेलिटी, ये भी क्या होता है, एक निष्ठता या वफादारी, ठीक है, इस टाइप का सेंस देगा। और एक वर्ड है फील्टी, ये भी इसका एक synonym है, इसका मतलब है स्वामी भक्ति या निष्ठा। antonym है इसका ट्रीजन, ट्रीचरी, डिसलॉयल्टी, परफिडी, ये इसके synonym है। परफिडी मतलब विश्वासघात या नमक हरामी करना, ठीक है, डिसलॉयल्टी, ट्रीचरी कोई धोखा देना, ट्रीजन ये भी क्या होता है, देशद्रोही या राजद्रोह करना, तो अपने आ, जो राजा है उसके विरुद्ध जाना या देश के विद्रोह जाना, ये विरुद्ध जाना, तो देशद्रोह को कहा जाता है ट्रीजन। तो ये इसका antonym है। एग्जाम्पल इसका, they have sworn allegiance to the crown.
उन्होंने क्राउन के प्रति या राजमुकुट के प्रति अपनी निष्ठता की शपथ ली, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है प्रेजुडिशियल। इसका मतलब होता है हानिकारक या डेट्रीमेंटल को कहा जाता है प्रेजुडिशियल, जो आपके लिए नुकसानदेह है, ठीक है, या हानिकारक है। डैमेजिंग, इंजूरियस, बायस, ये इसके synonym है। प्रेजुडिशियल एक एडजेक्टिव है और प्रेजुडिस एक नाउन भी है, वर्ब भी है। इसके दो मीनिंग है, एक तो हो गया हानिकारक जो आपके लिए हानि पहुंचा रहा हो, हानि करना या क्षति पहुंचाना, और दूसरा मीनिंग है इसका किसी एक का पक्ष लेना, ठीक है। तो पक्षपात को भी कहा जाता है, पक्षपात करने को भी कहा जाता है प्रेजुडिस। इम्पेयर, ये भी क्या होता है, कोई नुकसान पहुंचाना जो आपको नुकसान दे रहा हो, तो ये हानिकारक को कहा जाता है इम्पेयर, तो इसका synonym है। antonyms है इसका बेनिफिशियल, एडवांटेजियस, हार्मलेस, जो आपके लिए बिल्कुल भी नुकसानदेह नहीं है, ठीक है, वो होता है हार्मलेस, तो इसके synonym है। एग्जाम्पल इसका, the proposals were considered prejudicial to the city centre. Proposals या प्रस्तावों को सिटी सेंटर के लिए हानिकारक समझा गया था, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, thank you, धन्यवाद। If you like the video please like, subscribe and share the video.